हेलो गाइस, आज हम HP TET की सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं और ये जो सीरीज़ है वो आने वाला आपका जो पेपर है HP TET का नवंबर और दिसंबर में, उसके लिए सभी जो भी टेट के एस्पिरेंट्स हैं उसके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। आज की जो हमारी वीडियो है वो general knowledge और Social studies से रिलेटेड है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, दशराज्ञ युद्ध मेंशन इन विच वेद। दशराज्ञ युद्ध का उल्लेख किस वेद में है? आपके ऑप्शन है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। इसका जो सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर वन ऋग्वेद। ऋग्वेद में जो है वो दशराज्ञ युद्ध का मेंशन है। दशराज्ञ युद्ध जो था हमारा आर्य राजा सुदास और अनार्य राजा थे दस, उनके बीच में लड़ा गया और ये युद्ध जो था रावी नदी के किनारे हुआ और इसमें जो था आर्य राजा जो थे सुदास वो जीत गए थे। और इसके अलावा जो हमारा दशराज्ञ युद्ध है इसका वर्णन जो है वो ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, which of the following is the oldest Veda. सबसे पुराना वेद कौन सा है? आपके ऑप्शन है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट ऋग्वेद है। आपने जो है इस सीरीज़ को एक मॉक टेस्ट की तरह लेना है, जिससे क्या होगा, आप जो है अपने चेक कर पाएंगे कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, और आपने जो है अपना स्कोर नीचे कमेंट्स में मेंशन करना है। अब ऋग्वेद जो है वो हमारा सबसे पुराना वेद है। ये जो है दस मंडल में डिवाइड है और इसमें कुल जो है एक हज़ार अट्ठाईस श्लोक हैं। ऋग्वेद में जो है वो हिमालय को क्या कहा गया है? मुंजवंत कहा गया है, ठीक है। और जो इसके अलावा जो ऋग्वेद में हमें इम्पॉर्टेंट बातें पता होना चाहिए, ऋग्वेद जो है उसमें जो है गायत्री मंत्र है जो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में मेंशन है। और ये जो गायत्री मंत्र है ये गॉड सावित्री या सन से रिलेटेड है। अब इधर अगर आपके पास दोनों ऑप्शन हैं तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सावित्री रहेगा और सावित्री को ही हम सरस्वती भी कहते हैं। अस्तो मा सद्गम्य जो है वो हमने कहाँ से लिया है? ऋग्वेद से लिया है। सामवेद जो है हमारा वो किससे है? जो भी हमारे गीत होते हैं उससे रिलेटेड है। जैसे आपने गाना सुना होगा, मेरे छुणकू अखवाए दे मंचू दाल फुल्का। तो अगर दाल फुल्का खिलाना है तो पहले सबसे पहले आपको नौकरी लेनी पड़ेगी। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अथर्ववेद जो है वो हमारा जादू टोने से रिलेटेड है, ठीक है। जादू टोना जैसे हम बोलते हैं हम पहाड़ियों को सिर्फ ओपरा होता है, तो ओपरा बोले तो ब्लैक मैजिक, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा यजुर्वेद। यजुर्वेद जो है इसमें जो है हमारे यज्ञ, जो भी अश्वमेध यज्ञ होते थे और भी अलग-अलग यज्ञ होते थे उनका मेंशन है। इसके अलावा गद्य और पद्य का मेंशन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which inscription tells you about the first evidence of sati, यानी कौन सा शिलालेख है जिसमें सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य दिया गया है, जिससे हमें पता चलता है कि सती जो है उस टाइम चली हुई थी। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा option number first Eran inscription है। जो एरन शिलालेख है वो हमारा कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में है। और ये जो है उस टाइम जो राजा कौन था जब ये शिलालेख लिखा गया था, तो राजा था Bhanugupta. What is the first metal used by human, human मानव के द्वारा पहली यूज़ की गई धातु। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट कॉपर। इसके अलावा जो हमारा सेकंड ऑप्शन है ब्रॉन्ज, ये जो धातु थी ये सिंधु काल सभ्यता जो थी, सिंधु घाटी सभ्यता, उसके दौरान बहुत इंपॉर्टेंट थी और उस सभ्यता को हम ब्रॉन्ज एज भी कहते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, invention of wheel take place at which period, यानी पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा option number second Neolithic period, यानी नवपाषाण काल। नवपाषाण काल में जो था हमारा पहिए का आविष्कार हुआ था। इसके अलावा जो आपको पता होना चाहिए पैलियोलिथिक पीरियड यानी पूरा पाषाण काल। आग की खोज जो है वो हमारी पूरा पाषाण काल में हुई थी। और जो मानव थे उस समय एक शिकारी होते थे, उसमें वो कुछ खेती वगैरह नहीं होती थी, तो हम जो थे एक शिकारी होते थे, ठीक है। और जो हमारी फार्मिंग है यानी कृषि है वो हमारी नवपाषाण काल यानी नियोलिथिक पीरियड में शुरू हुई है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the founder of Brahmo Samaj, Brahmo Samaj के संस्थापक कौन थे। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा option number first Raja Ram Mohan Roy. Raja Ram Mohan Roy जो थे वो ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। इसके अलावा जो हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड है दयानंद सरस्वती, जो हमारे दयानंद सरस्वती हैं ये जो थे आर्य समाज के संस्थापक थे। दयानंद सरस्वती जो है वो हमारे आर्य समाज के संस्थापक थे और उन्होंने 1875 में आर्य समाज की स्थापना करी थी। जो हमारे हेनरी विवियन डिरोजिओ हैं इन्होंने यंग बंगाल की स्थापना करी थी। और हमने ब्रह्म समाज के बारे में पढ़ा कि जो इसकी स्थापना थी राजा राम मोहन राय ने करी थी और 1828 में करी थी। अब राजा राम मोहन राय के बारे में कुछ इम्पॉर्टेंट जो हमारे लिए है, सबसे पहले 1814 में राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना करी थी और इन्होंने एक इंपॉर्टेंट बुक लिखी है प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस, और इन्हें जो है आधुनिक भारत का पिता भी कहा जाता है और भारतीय पुनर्जागरण का पिता भी कहा जाता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the sun rotate its its axis from, यानी सूर्य अपनी धुरी पर घूमता है। तो आपके ऑप्शन है east to west, north to south, west to east या फिर साउथ टू नॉर्थ। तो इसका जो सही आंसर है हमारा option number first east to west, यानी पूर्व से पश्चिम। जो हमारा सूर्य है वो पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है।
जो हम इसके अलावा जो हमें पता होना चाहिए, जो हमारी सूर्य की रोशनी है वो आठ मिनट और सोलह सेकंड में जो है सूर्य से पृथ्वी पर पहुंचती है। और जो हमारा सन है उसमें क्या होता है, न्यूक्लियर फिजन होता है, यानी छोटी छोटी कोई चीज़ है उससे बड़ी चीज़ बनती है। इसमें जो है वो हाइड्रोजन जो होती हैं वो हीलियम में कन्वर्ट हो जाती हैं। Which layer of sun we seen during solar eclipse, यानी सूर्य ग्रहण के दौरान हम सूर्य की कौन सी परत देखते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन है corona, option number second photosphere, option number three chromosphere, option number four Crompton. तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट कोरोना। इसके अलावा हमें सन की तीन लेयर्स के बारे में पता होना चाहिए। अगर ये हमारा सन है तो इसकी जो तीन लेयर्स हैं, जो हमारी सबसे बाहर की लेयर है इसको हम बोलते हैं कोरोना। और इसके अलावा जो हमारी मध्य वाली जो हमारी लेयर है इसको हम बोलते हैं क्रोमोस्फेयर, और जो सबसे अंदर वाली लेयर है इसको हम बोलते हैं फोटोस्फेयर। जो जो हमारी मध्य वाली है उसको हम बोलते हैं क्रोमोस्फेयर। जो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए, corona is the outer most, सबसे बाहर वाली जो लेयर है वो सूर्य की वो है कोरोना, और क्रोमोस्फेयर जो है वो हमारी मध्य वाली जो लेयर है, और फोटोस्फेयर जो सबसे आंतरिक लेयर है सूर्य की। Which is called as Magna Carta of Indian constitution, यानी भा, भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है fundamental right, fundamental duties, directive principle of state policies या सिटीजनशिप। तो इसका जो सही आंसर है option number first fundamental right, यानी मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकारों को भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और ये जो हमारे मौलिक अधिकार हैं वो कौन से पार्ट में हैं? तो वो है पार्ट थ्री, तीसरे पार्ट में है। इसके अलावा जो हमारे मौलिक अधिकार हैं वो 12 से 35 आर्टिकल के बीच में मेंशन किए गए हैं। जो हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो जो है पार्ट फोर ए में बताई गई हैं। और जो हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल हैं यानी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत वो हमारे पार्ट फोर में बताए गए हैं। और हमारी जो सिटीजनशिप है वो पार्ट टू में बताई गई है। ठीक है, पार्ट थ्री में जो है वो फंडामेंटल राइट्स बताए गए हैं और ये बारह आर्टिकल से लेके पैंतीस आर्टिकल के बीच में आते हैं। जो हमने आ, हमारे फंडामेंटल राइट है वो कहाँ से लिए हैं? वो हमने यूएसए से लिए हैं। Which article is known as the name of presidential rule? आपके ऑप्शन हैं कौन सा आर्टिकल जो है वो प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति शासन के रूप में जाना जाता है। Article 352, article 356, article 360, article 370। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा option number second article 356। Article 356 यानी स्टेट इमरजेंसी।
स्टेट इमरजेंसी को ही प्रेसिडेंशियल रूल कहते हैं। इसके अलावा जो हमारी थ्री फिफ्टी टू है आर्टिकल, वो है हमारा national emergency. Article three fifty six हमने डिस्कस कर लिया कि वो स्टेट इमरजेंसी है। आर्टिकल थ्री सिक्सटी जो है वो फाइनेंशियल इमरजेंसी है। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि हमारे जो फाइनेंशियल इमरजेंसी है वो आज तक कभी भी लागू नहीं हुई है। और इमरजेंसी का जो प्रोविज़न है वो हमने कहाँ से लिया है? जर्मनी से लिया है। और ये पार्ट एटीन हमारे संविधान के उसमें मेंशन है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first five year plan based on which model, यानी जो हमारी पहली पंचवर्षीय योजना थी उसका और किस नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है Harrod Domar model, Mahalanobis model, plan Holiday, none of these. तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा option number first Harrod Domar model. इसके अलावा जो हमारा महानोबोलिस है, ये जो है ये सेकंड ईयर प्लान था। सेकंड ईयर प्लान को हम महानोबोलिस मॉडल भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, milk is related to which revolution, यानी दूध जो है वो कौन सी क्रांति से रिलेटेड है? आपके ऑप्शन है वाइट रेवोल्यूशन, सफ़ेद क्रांति, राउंड रेवोल्यूशन गोल क्रांति, रेड रेवोल्यूशन लाल क्रांति, गोल्डन रेवोल्यूशन सुनहरी क्रांति। तो इसका जो सही आंसर है option number first white revolution. इसके अलावा जो हमारा राउंड रेवोल्यूशन, वाइट, अच्छा वाइट रेवोल्यूशन जो है इसके फादर जो हैं वो कौन है? वर्गीस कुरियन। और जो हमारी राउंड क्रांति है, गोल क्रांति, वो किससे रिलेटेड है? वो हमारे आलूओं से रिलेटेड है, पोटैटो। रेड रेवोल्यूशन जो है वो हमारा मीट और इसके अलावा जो हमारे टमाटर हैं उससे रिलेटेड है। जो नेक्स्ट है गोल्डन रेवोल्यूशन। गोल्डन रेवोल्यूशन जो है वो हमारी हॉर्टिकल्चर यानी बागवानी से रिलेटेड है। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the theme of G twenty summit. जो अभी जी ट्वेंटी समिट चला उसकी चला है उसकी थीम क्या है? तो आपके ऑप्शन है वसुदेव कुटुंबकम, अस्तोमा सद्गम्य, सत्यमेव जयते, नन ऑफ these. तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वसुदेव कुटुंबकम है। इसके अलावा आपको ये पता होना चाहिए कि ये हमने कहाँ से लिया है। तो वसुदेव कुटुंबकम जो है वो हमने महा उपनिषद से लिया गया लिया है। जो जी ट्वेंटी हमारा समिट चला है 2023, इसमें जो है वो होस्ट हमारा इंडिया है। 2024 का जो जी ट्वेंटी होगा वो कहाँ पे होगा? ब्राज़ील में होगा, इसका होस्ट ब्राज़ील होगा। और जो 2025 में होस्ट होगा वो होगा साउथ अफ्रीका। और अभी रिसेंटली जो है वो अफ्रीकन यूनियन जो है वो जी ट्वेंटी में ऐड हो गई है। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए हमारा अस्तो मा सदगम्य जो है वो कहाँ से लिया गया है? वो हमारा ऋग्वेद से लिया गया है। और जो हमारा सत्यमेव जयते है वो हमारा मंडुक उपनिषद से लिया गया है, मंडुक उपनिषद। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, National health day celebrated on, यानी राष्ट्रीय हेल्थ दिवस कब मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फर्स्ट सात अप्रैल, ऑप्शन नंबर सेकंड छः अप्रैल, ऑप्शन नंबर थर्ड सात March, option number second fourth seven मई। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट सात अप्रैल है। इसके अलावा आपको कुछ इंपॉर्टेंट डेज़ पता होने चाहिए, जैसे आठ मार्च को कौन सा डे होता है, ये आप मुझे कमेंट्स में बताएं। इसके अलावा जो हमारा बाईस मार्च को कौन सा दिवस होता है, ये आप मुझे कमेंट में बताएं, ठीक है। आपके लिए आज का जो क्वेश्चन है, who created the first map of the world, यानी विश्व का जो पहला मानचित्र बना था वो किसने बनाया था? आपके ऑप्शन है एनेक्सीमेंडर, आप सेकंड ऑप्शन है Eratosthenes, option number three Ptolemy, Ptolemy sorry, और नंबर फोर कोपरनिकस। तो ये जो है आप को कमेंट में बताएं। और इसके अलावा जो है अगर आप कोई भी सजेशन देना चाहते हैं तो हमें दे सकते हैं, जैसे कि आपको टॉपिक वाइज क्विज़ चाहिए, इसके अलावा कि मिक्स क्विज़ चाहिए, क्योंकि इसमें अब हम जो है धीरे धीरे सब आ, सभी क्वेश्चन जो जो भी आए हैं HP TET में प्रीवियस ईयर और जो आ सकते हैं उसको हम कवर करेंगे। Thank you, और प्लीज़ सजेशंस अपने दें और वैल्यूएबल सजेशंस। Thank you, और शेयर करें। Thank you.